स्वागत है अब सभी का इस्टेंड आप क्लास इपा तो दोस्तों आज मैं आपके लिए नेवी एससार एयरफोस ग्रूप एक्स के लिए इसके गुडण फल्ह इसके रूटों का योग और गुडण फल्ड क्या पुचरा रिशियो पुचरा अनुपात पूचरा आपको यह बताना आप लोग आप संदेखलेजिए यह साथ रेशियो 12 बी दो अनुपातिय 3 सी तीन अनपाते दो डी शात अनपाते अठार है ता आप लोग इस क्वेश्चन को साल्व किजिए और इसका इंसर कमेट किजिए देखिए क्या पूचा इसमें रेशियो आफ दस्म अनप प्रोड़क्ट आफ रूट्स आफ 7 x स्कॉर मैनस 12 x प्लस 18 तो सम आफ रूट्स निकालेंगे सम आफ रूट्स निकालें दें दो रूट्स है अलफा और बीटा तो अलफा प्लस बीटा क्या हो जागा आपका मैनस 12 ब यह ठीक है और प्रोड़क्ट आफ रूट्स आलफा यू बीटा यहाँ इसका प्रवल होता है सिबई यह चीटारह यह आपका साथ तो अठारह बट्स सथ और बारह बट्स बारह बट्स अनुपात पूछ रहा है इसका अनुपात पुछ रहा है तो एक और मैनस लग जागा नुपात आंसरा इन्टू बीटा तो बारे बटए साथ अनुपात आठारे बटए साथ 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 कर जाएगा और इसके बाद आपका बच्छेगा दो सहजुना बारे स्रीका अठार है यानि दो अनुपात है तिन रिका क्या हो गया रिसीव आ गया जो कि आपसर नम्बर कौन से आपका आपसर नम्बर भी है भी आपकर जाएगा अब बढ़ते हैं अगले अगला कोशन देखें अगला कोशन दिया है इसका प्रोड़क्ट आप रूट्स आप एक स्क्वार मैनस थ्री एक्स प्लस के इसकोल टू टू ठीक है जो प्रोड़क्ट आप रूट्स है इसका जो रूट्स है उसका प्रोड़क्ट कितना दिया है मैनस दो दिया है तो पूछ को सौल किजिए इसका अंसर कमिट किजिए देखिए आप लोग की चोड रही बरती है वह रही बरती आपकी आ चुकी है बट यूपी के लिए भी नहीं आई यह फिलाल में भीहार हडियाना और राजस्थान के लिए तो अपने उसका प्लाई कर दिजिएगा और जो यूपी तो यह बहुत है कि मेरा रेली बरती नहीं यहां तो मेरा नहीं हो पाएगा धा अप लोग रेलिवा सख़्चा तो देखिए को सॉल करते हैं किया दिए कोशन ब्रॉडलक्ट आप रूट्स अब इतना x square minus 3 x plus k is equal to 10 दिया है ठीक है और कर रहा है कि इसका जो product है is कितना दिया है minus 2 दिया है तो देखे equation दिखेंगे x square minus 3 x plus minus 3 x plus k 10 को बराबर किदा लेते हैंगे minus 10 is equal to 0 ठीक है x square minus 3 x plus k minus 10 is equal to 0 तो product of roots क्या होता है c भाइए एक कितना दिया है 1 दिया c कितना दिया k minus 10 तो अलफा इंटु बीटा इसको कितना हो गया k minus 10 और अलफा इंटु बीटा कमान कितना दिया है alpha इंटु बीटा कमान कितना दिया है minus 2 यानि k minus 10 बराबर कितना दिया है minus का 2 तो के बरावर क्या हो जाएगा मैंज 2 पुलस 3 यानी 8 हो जाएगा कि कमान कितना आगया आपका 8 है बिल्कुल रिज़ी सा question था आप सा नमर भी आपका क्या हो जाएगा ठीक है इसी तरफ questions आते हैं एयरफोर्स के एक्जाम में तो आप लोग एयरफोर्स के तैयारी कर रहे हैं इसी तरफ questions आएंगे आपको solve करने रहेंगे बहुत कम समयन का टाइम रहता हम आपे तो आप लोग solve किजिए अगला question देखिए अगला question दिया है इसको solve किजिए और इसका answer कमेंट किजिए देखिए सबसे पहला रूट क्या दिया है अलफा कमाले इतने दो रूट है अलफा और बीटा पहला रूट आपको दिया है 3 मैनस अंदर रूट 2 1 अपान 3 मैनस अंदर 2 तो इसको solve करके पहले रूट को ऊपर की तरफ़े जाएंगे तो 1 अपान 3 मैनस रूट 2 इन्टू 3 प्लस रूट 2 अपान 3 प्लस रूट 2 ठीक है उसको solve करेंगे तो आप आएगा इसको solve करेंगे तो आप आपको 3 3 प्लस रूट क्यू याए तो बीटा क्या हो जागा प्लस रूट क्यू हो जाएगा तो इसको डिखेन कालेंगे क्या हो जागा प्लस प्लस पड़ेगा क्या चालत प्लस पड़ेगा सबसे पाला उस पड़ेंगा आपका सम प्रोट्स अंद प्रोडॉक्टेश अ Bowl फ्लस बीटा निकालेंगे looks 307 कि कि अ कितना जागा 6 by 7 ठेक है और alpha into beta आप बीटा आजाओगा आप ते तरी का नो 7 सत्ते उन्चास root 2 का माइनस करेंगे मैं root 2 का यूश्वार कर देंगे 2 और 7 सत्ते उन्चास यानि 7 बट्टे उन्चास यानि केंस्वर जाएगा बचेगा आपका 1 बट्टे 7 अल्फा प्लस बीटा आउर आगया 6 बट्टे 7 अल्फा बीटा आउर आगया 1 बट्टे 7 अब इक्वेशन फॉर्म करेंगे तो क्या हो जागा x square minus sum of roots कितना है 6 by 7 into x plus product of roots कितना है 1 by 7 is equal to 0 यही आपका final answer आएगा जो कि option number कौन सा है आपका option number c है c आपका क्या हो जागा correct answer हो जागा गला questions देखिए गला questions क्या दिया है इप the sum of square of the roots of the equation x square plus 2 x minus p is equal to 0 यदि sum of the roots of square of the roots और आज जो sum of the square of the roots जो roots है इस equation को roots है उनका square का sum है वो कितना 10 है तब p का मान बताए x square plus 2 x minus p is equal to 0 is 10 जो sum of the square of roots जो इस equation का जो roots है उसका square करने मान जो मान जो मान जो roots है ठीक है मान जो alpha root है अफिर एक beta root है दोना के square करेंगे alpha square plus beta square उसका मान कितना दे दिया 10 दे दिया तब पूछ रहा है जो इस equation में जो p है उसका p का मान बताना है आपको तब आपको आपसंद देखेंगे ए माइनस 3 b3 c6 d-6 इसको solve किजिए इसका answer कमेंट किजिए सबसे पहले equation का देखिए x square plus 2 x minus p is equal to 0 दिया है ठीक है यह 0 है इसको 10 मा समझेगा आपको तो क्या करेंगे सबसे फिर्फ हम पहले some of roots alpha plus beta निकालेंगे तो प्लस में तो क्या हाँ खांगा क्या हता है sam प्रोट्स मैंनस alpha alpha plus beta into minus 2 और alpha into beta आपका हो जागा मैनस p देखिए alpha is square plus beta स्कोर कितना दिया है alpha become to be task or to subscribe दिया है आपका 10 दिया है तो आपको alpha plus beta का holy square का formula लिखना अल्फा square plus beta इसक्वार प्लस टू अल्फा बेटा। ठीक रोटेम किसका मन काला आ है आलफा यानि मैनस थी का। इस फर्मूले में वैलू फूट करेंंगे, इसका सॉल्फ करेंगे, तो अलफा प्लस बीटा एका स्क्वार यान 2 का स्क्वार कितना हो जाएगा आपका? याँ पुल्स ब्राबर, अलफा इसक्र प्लस बीटा इसक्र कितना दिया, 10 दिया है, ओर अलफा इंटू बीटा दिया, आपका, माइनस P, जैनि, पुल्स 2 इंटू, माइनस P, ठीक है, तो, माइनस 2P हो जागा, 4 is equal to 10, आपका फैनल ही आया, आपका भी है पी आपका क्या हो जाएगा ठीक है अब बढ़ते हैं अगले कोशन पर अगला कोशन देखिए विल्कुल ईजी सा कोशन से इसको मैंने जानबुच के लिए अच्छा सा कोशन ईजी कोशन लेकि इसमें भी कंफ्यूज हो जाएगा आप लोग को कि क्या करना इतना इतना इसके बज़ा से आप लोग कुछ करके चले आते हैं तो आप लोग इसका रूट्स बताना है पहला अप्शन 5-5 दूसरा 3-3 तीसरा अंडर रूख 34-34 अंडर रूख 34-8-2 जिसको आप लोग स्वाल किजिए क्या हो जाएगा यह प्लस बी मैंनस बी का सिंपल फर्मूला यह कुछ सॉल्फ करनी जूरत है नहीं एक स्कॉर मैंस 9 इसकोल टूट्य फाइप लगावर 34 यानी एक प्लस मैंनस 34 यानी आप्शन नुम्बर सी आपका क्या हो जागा करेक्ट टेंस बहुत आगा अब बढ़ते हैं अगले क्व बार प्लस B X प्लस C is equal to 0 is 1 टाइम साफ दो अधर रूट कोई एक रूट है वह दूसरे रूट का क्या यह टाइम से माल लेते पहला रूट अलफा दूसरा रूट का जागा यह अलफा हो जागा तब बताएं क्या एक्क्वेशन होगा एक्वेशन बताना है आपको जो उच दूसरा है कि अगर एक रूट का यह टाइम से दूसरा रूट है इस एक्क्वेशन जो एक्क्वेशन है जो क्वाट्रेटिक एक्क्वेशन है इसका वह एक रूट दूसरे रूट का यह टाइम से तो बताएं क्वाशन सही होगा दोनों को आप्शन का आप्शन का आप्शन इसको टूजी दो चौथा डी इन्हें से कोई नहीं तब लोग स्वाल किजिए इसको और इसका इंसर कमेंट किजिए देखिए पहला आपका अलफा है दुसरा यन टाइमस आप दूद आधर रूट तो आपका यन टाइमस यन अलफा तो अलफा प्लस अलफा क्या दिया होगा माइनस का बी बाइए यानि सम आप रूट्स सिंपल में मूलो का यू इंदी मूलो का यू अलफा प्लस अलफा किना दियोगे माइनस बी बाइए और अलफा इन्टू यन अलफा बरावर कितना होगे सी बाइए यानि यन अलफा इसक्वार बरावर हो जाएगा सी बाइए यहां पे alpha 1 plus n is equal to minus b by a square कर देंगे इसका alpha square ब्राबर 1 plus n का whole square ब्राबर b square अपन b square इतना हो गया अब alpha square की जगा c by a n रख देखते हैं देखें alpha square की जगा c by a n रख देते हैं bracket में 1 plus n square 1 plus n का whole square is equal to b square by a square यह के से के के केंशल हो जागा आपका हो जागा दी स्क्वाइर यह ठीक है c1 plus n square यहां पर अभी यह है ठीक है यहां पर अभी यह बचा है यहां पर के कटा एक बचा है जो अगला question देखें अगला question देखें अगला question दिया है इफ is equal to 0 is 4 यदि एक रूट उसका पहले रूट क्या है चार है ठीक है equation क्या है 3 x square minus 6 k x plus 8 k बराबर 0 तब पूछरा दूसरा रूट क्या होगा अगर पहला रूट दिया इस equation का पहला रूट दिया है तो दूसरा रूट क्या होगा option देख लिए अपलो a 2 b minus 2 c minus 4 d 3 ता अपलो इसको solve कीजिए और इसका answer केमेंट कीजिए देखें एक रूट माली जे अगर पहले एक रूट दिया इस equation को सतिस्फाइड करेगा करेका बिल्कुल करेगा तो इस पहले इस equation को सतिस्फाइड कराते हैं तो तीन चर्चोग को 16 माइनस 6 इंटू के इंटू 4 प्लस 8 के ब्राबर 0 यानि 48 माइनस 24 के प्लस 8 के ब्राबर 0 यानि के ब्राबर आपका कितना आ गया 3 आ गया के ब्राबर आपका कितना आ गया 3 आ गया के एक वैल्यू इस equation फूट करते हैं तो 3 x माइनस 788x प्लस 8 investigators is equal to 0 यानि येक स lanç 6 एक्स प्लस 8 ब्राबर 0 तो इतना है आगि आपका एक सिसक्वार मैंने 6x प्लस 10 when to 0 थे आफ दिख्यों अब ढिकाना क्या इसकात दूसरा डूट निकाना तो अल्फा प्लस बीटा कितना दिया अल्फा प्लस बीटा कितना हो जागा अल्फा प्लस बीटा आपका दिया क्या क्या क्योशन था यक्स इस्कायर मैंने 6 एक्स प्लस ऐट बढ़ाव 0, alpha प्लस βी टा बढ़ावर हो गया 6, alpha कितना दिया आपका 4 दिया, plus βी टा बढ़ावर 6 यानि बिटा आपका कितना हो जाएगा, 2 आपका क्या हो जाएगा, दुसरा रूट्स का है, बिटा बढ़ावर 2 आपका right answer हो जाएगा, A, option number A, आपका क्या हो जाएगा, प्लस Q इसको एक्वेशन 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 जो इक्वेशन है एक्वेशन उनका इप डीफरेंस है उनका यूग क्या ए यूटी एक्वेशन से लागुज है समझने कोईशिस किजिएगा जो अलफा और बीटा आइन का डिफार यानि डिफरेंश क्या थे यह तो जो एक होता है अलफा मेरस बीटा कितना दिया एक दिया तो तो अब बताए क्या होगा आप संदेखली आप लोग पी स्कार ब्राइब पूर क्यू प्लस वन पी इसकार ब स्पाइब ग्ली आपका पी फ्याई गाइब यह ती और आ पाल्फा मेरस बीटा बीटा की अब क्योड़ेंगा फ्लन हुड़े और बीटाोफ्ट क्या दिया पूर्इकू उटर्श कर देंगे अल्फा फ्लस बीटा का स्कार कैस क्या इसकार ब्रावर और ओंश क्यान्य तो ш numéro 4 square मेंड 2 स्क्वार मारावर 4 q तो आपका हूं जो कि आपने लुल का जणा क्यां स्कूर प्रे अग्लाअये अल्प होते जाय आपका कलास में अगले स्क्यानी और आसके क्लास में अगले